चलिए दोस्तों आपके अपने चैनल लिवरिशाली जी जीनियस में आपका स्वागत है तो आज हम अस्थानी मान और जाती मान पर कोशन साल्व करते हैं ठीक है दोस्तों तो चलिए देड़ने करते हैं संख्या पांच लाख उनहात्तर हजार तीन सो 87 में अंक नौ के अस्थानी मान एम वास्तिक मान में कितना अंतर है तो इसका मतलब दोस्तों पूछ क्या रहा है कि संख्या नौ संख्या नौ में उसका अस्थानी मान और जाती मान में क्या अंतर है इसका मतलब दोस्तों हम 9 का पहले अस्थानी मान निकलेंगे और फिर 9 का जाती मान निकलेंगे फिर अस्थानी मान में से जाती मान क्या करेंगे घटा देंगे तो जो आएगा हो यह हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों एंसर हो जाएगा ठीक है तो चली पहले लिखते हैं संख्या तो संख्या क्या दिया है दोस्तों पांच लाग उन्हात्तर हजार तीन सो सतासी अब इसमें क्या पुछा है दोस्तों नौ का अस्थानी और वास्तिक मान तो नौ का पहले अस्थानी मान क्या होगा दोस्तों देखिए, नो हो गया, नो का स्थानी मान क्या हो जाएगा दोस्तों, किस स्थान पर दोस्तों, देखिए, क्या इदहाई, सैकड़ा, हजार, तो कितने का दोस्तों, गुड़ा हो जाएगा, हजार का, तो कितना हो गया दोस्तों, नो का गुड़ा एक हजार में होगा, तो कितन कितना हो गया दोस्तों नो हजार नो का स्थानी मान कितना हो गया दोस्तों ये नो हजार हमारा अस्थानी मान हो गया और नो का जाती मान कितना हो गया दोस्तों ये अस्थानी मान हो गया अस्थानी मान ये हमारा अस्थानी मान हो गया नो का जाती मान कितना हो गया दोस्तों न 9000 और 9 का जाती मान कितना आ गया दोस्तों 9 तो पूछा है वो अस्थानी और वास्तिक मान में कितना अंतर है तो आप लिखेंगे अस्थानी और वास्तिक मान में अंतर अस्थानी और वास्तिक मान में अंतर कितना हो जाएगा दोस्तों अस्थानी मान कितना है 9000 अंतर मतलब घटाना घटा देंगे तो जाती मान कितना है दोस्तों 9 हम 9000 में हम 9 घटाएंगे तो कितना आएगा दोस्तों एक हो गया यहां पर 10 में से 9 निकलेंगे तो एक आगया यहां क्या बचा दोस्तों 9 9 हो यहां क्या बचा दोस्तों 8 तो कितना आ गया दोस्तों यह अंसर 8991 यही हमारा क्या हो गया दोस्तों 8992 एंसर हो गया अस्थानी एमान और वास्तिक मान का अंतर हो गया अगर अस्थानी एमान और वास्तिक मान का योग पुछा होता तो कितना हो जाता दोस्तों अस्थानी एमान अस्थानी एमान अस्थानी वास्तिविक वास्तिक मान का योग अगर पूछा होता तो कितना हो जाता तो दोस्तों अस्थानी मान 9000 है और जाती मान कितना है 9 का 9 है तो दोनों जोड़ते ते कितना जाता दोस्तों 9 का 9 हो जाता 009 तो कितना गया दोस्तों 9,009 लेकिन हम से पूछा यही है question में लेकिन हम अगर योग पूछा होता है तो 9,009 हो जाता है ठीक है दोस्तों ठेंक्यू फार वाचिंग